Hello everyone, welcome to our channel Pwn Physics. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Electromagnetic spectrum के बारे में। स्पेक्ट्रम का क्या मीनिंग होता है, जैसे आपने टेंथ क्लास के अंदर स्टडी किया होगा, जो आपके पास जो स्पेक्ट्रा, विजिबल स्पेक्ट्रा आपने स्टडी किया होगा, V I B G Y O R, तो मतलब कोई भी एक रेगुलर अरेंजमेंट, ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन किसी भी टर्म के अंदर, जैसे वहाँ पर जो हम इसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कलर्स को V I B G Y O R, violet, indigo, blue, S one up to red, उसको हम इन टर्म ऑफ वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी के टर्म में हम उनको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जब आप वॉयलेट से रेड के साइड जाते हो, वॉयलेट कलर से रेड कलर की साइड जाते हो, उस टाइम पे वेवलेंथ जो इंक्रीज होती है। अगर हम फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी जो है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होती है। या आप रेड कलर से वॉयलेट कलर की साइड आते हो तो वेवलेंथ जो डिक्रीज होती है, या अगर हम फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होती है। तो कोई भी ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन, कोई भी जो हम एक स्पेसिफिक ऑर्डर में जो हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं किसी भी चीज़ का, उसको हम जब अरेंज करते हैं उसको हम नाम देते हैं स्पेक्ट्रा का। सेम ऐसे ही यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए भी स्पेक्ट्रम है। जैसे सबसे पहले जो हार्ट्ज ने जो वेव जो प्रोड्यूस की सिक्स मीटर के वेवलेंथ के ऑर्डर की, उसके बाद ऐसे ही जेसी बोस ने मिलीमीटर के ऑर्डर की, five millimetre to twenty five millimetre के ऑर्डर की उसने वेव प्रोड्यूस की। तो ऐसे ही जो हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है उसकी वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी की जो रेंज जो होती है काफ़ी बड़ी होती है। जो हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो वेवलेंथ जो लाई करती है वो ten raised power three metre से लेकर के ten raised power minus fourteen metre तक लाई करती है। इतनी रेंज होती है उसकी वेवलेंथ की, ten raised power three metre to ten raised power minus fourteen metre, ये इसकी वेवलेंथ की रेंज है। तो आप देख सकते हो काफ़ी बड़ी रेंज है। Ten raised power three metre कहाँ पर तो है आपका थाउजेंड मीटर, और ten raised power minus fourteen metre मतलब zero point zero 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 zero, समझ गए होगे आप। तो इस रेंज के अंदर उसकी वेवलेंथ लाई करती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की। अगर मैं ऐसे ही इसको डिफाइन करूं इन टर्म ऑफ फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी की जो इसकी रेंज लाई करती है वो ten raised power five hertz से लेकर के approximately ten raised power twenty five hertz के बीच में इसकी रेंज लाई करती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ten raised power five hertz से लेकर के ten raised power twenty five hertz तक। तो काफ़ी लंबी चौड़ी जो है यहाँ पर इसकी फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ की रेंज होती है। तो हम अलग-अलग फ्रीक्वेंसी या अलग-अलग वेवलेंथ का यूज जो है वो अलग-अलग पर्पज़ के लिए करते हैं, और इसीलिए हम इनको अलग-अलग कैटेगरी में मतलब अलग-अलग से नाम दे देते हैं कि ये रेडियो वेव है, ये माइक्रोवेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही, लेकिन अपने पर्पज़ के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, डिफरेंट पर्पज़ के लिए। तो इनको अलग-अलग रेंज को वेवलेंथ जो है उनका हम अलग-अलग से ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं कि यहाँ से यहाँ तक की जो वेवलेंथ है उसको हम इसलिए यूज़ करेंगे, यहाँ से यहाँ तक की जो वेवलेंथ है उसको हम इसलिए यूज़ करेंगे। तो ये जो ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन जो है एक स्पेसिफिक ऑर्डर में जो हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, इसी डिस्ट्रीब्यूशन को हम नाम देते हैं Electromagnetic spectrum का। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले समझाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर स्केल बनाया हुआ है। स्केल ये आपको दिखाई दे रहा है।
यहाँ पर ये लाई स्टार्ट करता है ten raised power three metre से। ये जो स्केल जो है वो वेवलेंथ का है। फ्रीक्वेंसी के लिए भी लेकर के चल सकते हो आप, एक टर्म में आप याद रखोगे या तो वेवलेंथ की टर्म में या फ्रीक्वेंसी की टर्म में। एक टर्म में याद है तो दूसरा अपने आप याद रह जाएगा, कैसे याद रह जाएगा वो भी हम आगे बताएंगे। तो मैं यहाँ पर लेकर के चल रहा हूँ वेवलेंथ की टर्म में। किसी बुक में फ्रीक्वेंसी की टर्म में मिल सकता है, किसी बुक में इंक्रीजिंग ऑर्डर में मिल सकता है, किसी बुक में डिक्रीजिंग ऑर्डर में मिल सकता है। ले दे के आप जैसे भी दे रखा आपने इसको याद रखना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ से शुरू किया हुआ है टेन पावर थ्री मीटर से, ये वेवलेंथ का स्केल मैंने यहाँ ड्रा किया हुआ मीटर के अंदर है। किसी बुक में नैनोमीटर में मिल सकता है, किसी में माइक्रोमीटर में मिल सकता है। तो आप उसको एक किसी में भी याद रख लीजिए, वैल्यू सेम ही होती है। जैसे मैं इसको लिखना चाहूँ मिलीमीटर में तो मिलीमीटर में भी लिख सकता हूँ, माइक्रोमीटर में भी लिख सकता हूँ। यहाँ पर ये वैल्यू चेंज हो जाएगी, बस थ्री की जगह कुछ और आ जाएगा। नैनोमीटर में भी लिख सकता हूँ। तो इस टाइप से अलग अलग बुक में अलग अलग टाइप से इसको लिखा हुआ मिलेगा, वैल्यू सेम ही है। जैसे यहाँ पर ये आप यहाँ पर ten raised power minus six metre लिखा हुआ है मैंने, यहाँ पर ten raised power minus six metre है, इसकी जगह मैं वन माइक्रोमीटर भी लिख सकता था। तो इस स्केल को मैं माइक्रोमीटर में भी लेकर के चल सकता था, इन सभी को मैं माइक्रोमीटर में कन्वर्ट करता, नैनोमीटर में भी लेकर चल सकता था, मिलीमीटर में भी लेकर चल सकता था, लेकिन मैं यहाँ पर लेकर के चल रहा हूँ इसको मीटर के अंदर सीधा सीधा। तो यहाँ पर मेरा जो स्केल स्टार्ट हो रहा है वो ten power three metre से स्टार्ट हो रहा है। Ten power three metre, ten power two metre. Scale किसके लिए? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वेवलेंथ के लिए, ये ध्यान रखना है, उस वेवलेंथ के लिए। Ten power one metre, ten power zero metre, ten power minus one metre, ten power minus two metre, as soon up to ten power minus fourteen metre. Okay, तो यहाँ पर ये जो वेवलेंथ की ये वाली जो रेंज है ten raised power three metre to ten raised power minus one metre, ten raised to power three metre to ten raised to power minus one metre, इस रेंज के अंदर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आती है, इस वेवलेंथ की रेंज के अंदर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आती है, उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को हम नाम देते हैं रेडियो वेव का। ये जो क्लासीफाई किया है वो इनके यूजेज को देखते हुए किया गया है। ये यूजेज जो है डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टडी करेंगे सभी के लिए, इन सब के लिए। जैसे जो रेडियो वेव का जो यूज़ किया जाता है वो वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है, जो करके दिखाया था उस टाइम पे। तो यहाँ पर अलग अलग पर्पज के लिए इनको अलग अलग से क्लासीफाई कर दिया गया है। तो ये वाले जो रेंज है ten raised power three metre से, जिस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की wavelength ten raised power three metre से ten raised power minus one metre के बीच में लाई करती है, उसको हम नाम देते हैं रेडियो वेव का। ओके, नेक्स्ट ऐसे ही आ जाओ यहाँ पर ten raised power minus one metre से लेकर के ten raised power minus three metre, जिसके वेवलेंथ, जिस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो wavelength ten raised power minus one metre से ten raise to power minus three metre के बीच में लाई करती है जो वेवलेंथ, उसको हम नाम देते हैं, उस वेवलेंथ वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को हम लाई नाम देते हैं माइक्रोवेव का। ओके, सेम ऐसे यहाँ पर आइए ten raise to power minus three metre से लेकर के ten raise to power minus seven metre, ten raise to power minus three metre से लेकर के ten raise to power minus seven metre wavelength वाली जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उसको हम नाम देते हैं infrared, infrared electromagnetic wave.
या सिंपली इंफ्रारेड वेव भी आप इसे नाम दे सकते हो। यहीं पर ही ten raised power minus seven metre के वेवलेंथ के ऑर्डर में ही एक हमारा छोटा सा रीजन लाई करता है, जिसको हम विजिबल रीजन, विजिबल लाइट हम नाम देते हैं, विजिबल स्पेक्ट्रम हम नाम देते हैं। ये जो लाई करता है वो कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर। जैसे मैंने, आपने इसने टेंथ क्लास में आपने इसी में याद रख रखा होगा। जैसे अगर मैं इसको मीटर में कन्वर्ट करता हूँ तो क्या लिख सकता हूँ, four into ten raise to power minus seven metre to seven into ten raise to power minus seven metre. इस रीजन के अंदर ten raise to power minus seven में ही है, ten raise to power minus seven में कहाँ से कहाँ तक, four into ten raise to power minus seven से लेकर के seven into ten raise to power minus seven metre जो वेवलेंथ का जो रीजन होता है उसको हम नाम देते हैं विजिबल रीजन, विजिबल लाइट, जिसको आप देख सकते हो। किनको आप देख सकते हो, जैसे violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये आपके पास विजिबल रीजन होता है। बाकी जो है वो आपके पास नॉन विजिबल है, उसे आप देख नहीं सकते, इसको आप देख सकते हो इस रीजन को। तो यहाँ पर 400 नैनोमीटर या 700 नैनोमीटर की वेवलेंथ की जो लाइट होती है उसको आप, वो विजिबल होती है, इसलिए इसको हम विजिबल लाइट का या विजिबल रीजन का नाम देते हैं, विजिबल स्पेक्ट्रा का नाम देते हैं। और इस, या तो आप इसको नैनोमीटर में याद रख लीजिए या आप इसको मीटर में, मीटर में याद रखोगे तो four into ten power minus seven metre to seven into ten power minus seven metre. ये भी फिर से ये आपने सिर्फ विजिबल स्पेक्ट्रा आपने स्टडी किया था टेंथ क्लास के अंदर, V I B G Y O R या R O Y G B I V, तो ये भी वही है। इसको आप वेवलेंथ की टर्म में याद रखोगे तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ जो है वो रेड कलर की होती है, इसकी वेवलेंथ मैक्सिमम, और सबसे कम जो वेवलेंथ है वो वॉयलेट कलर की होती है, ऐसे, ठीक है। इंक्रीजिंग ऑर्डर में याद रखोगे तो वॉयलेट से अपर साइड जाओगे तो रेड कलर की साइड, तो ये वेवलेंथ जो है बढ़ती चली जाएगी, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ रेड कलर की, सबसे कम वॉयलेट की। फ्रीक्वेंसी के टर्म में याद रखोगे तो फ्रीक्वेंसी के टर्म में वॉयलेट कलर की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, और रेड कलर की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सबसे कम होती है। दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। कैसे होते हैं, जैसे ये आपने फॉर्मूला याद रखा, nu is equal to C by lambda या lambda is equal to C by nu. तो जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा उसकी फ्रीक्वेंसी कम मिलेगी, जिसकी वेवलेंथ कम उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा मिलेगी, इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। और इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप इन सब के लिए फ्रीक्वेंसी भी फाइंड आउट कर सकते हो, इस विजिबल रीजन के लिए भी निकाल सकते हो, इन सब के लिए भी निकाल सकते हो। ये आपने निकालनी भी है, बताएंगे आगे। देखिए नेक्स्ट जो आपके पास रीजन आता है ten raise to power minus seven metre से लेकर के ten raise to power minus nine metre. ये जो वेवलेंथ है ten raise to power minus seven metre से लेकर के ten raise to power minus nine metre, ये इस वेवलेंथ की जो आपके पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है उसको हम नाम देते हैं ultra violet rays, ultra violet rays.
या ultraviolet electromagnetic waves. Next आपके पास आता है ten raised power minus nine minus nine metre से लेकर के ten raised to power minus twelve metre. Ten raised to power minus nine metre से ten raised to power minus twelve metre के वेवलेंथ की वेवलेंथ का जो आपके पास रीजन होता है वो कौन सी वेव के लिए होता है? एक्स रेज के लिए। उसको हम किसका नाम देते हैं? एक्स रेज का। ये सब चीज़ें आपने सुनी हुई होगी, डिटेल में भी स्टडी करेंगे इन सब के बारे में इस वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो के अंदर। नेक्स्ट जो आपके पास आता है ten raised power minus twelve metre से लेकर के ten raised power minus fourteen wavelength का जो रीजन है ये आपके पास होता है गामा रेज के लिए। Ten raised power minus twelve to ten raised to power minus fourteen metre, ये जो वेवलेंथ की जो आपके पास वेव होती है उसको हम नाम देते हैं गामा रेज का। ऐसे इसके नीचे कॉस्मिक रेज भी आप अलग से लेकर चल सकते हो, लेकिन मेनली हम इसको इंटर्स में क्लासीफाई करते हैं। ओके, अब यहाँ पर सबसे पहले तो आप इसको याद कैसे रखोगे? आपको एक चीज़ तो याद रखनी पड़ेगी, चाहे तो आप वेवलेंथ की टर्म में याद रखिए या फ्रीक्वेंसी की टर्म में, या इंक्रीजिंग ऑर्डर में या डिक्रीजिंग ऑर्डर में। जैसे यहाँ पर मैंने स्केल बना दिया ten raised power three metre से लेकर के ten raised power two, ten raised power one, S one up to ten raised power minus fourteen metre. तो याद रखने के लिए मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे रहा हूँ। जैसे यहाँ पर ten raised power three metre और ten raised power जी वन मीटर के लिए जो साइज होता है किसके लिए होता है? बिल्डिंग के लिए। जो मोस्टली बिल्डिंग का जो साइज होता है वो इनके लिए होता है। तो आप आपके स्टार्टिंग में याद रखने के लिए आप इन चीज़ों को याद रखोगे, फिर आप भूल जाओगे। ये जो मैं आपको थोड़ा बहुत बता रहा हूँ याद रखने के लिए, जैसे ये जो साइज होता है बिल्डिंग के लिए होता है, मतलब बिल्डिंग की जो साइज की जो वेवलेंथ जो होती है वो किसके लिए आपको देखने को मिलेगी? रेडियो वेव के लिए। ऐसे यहाँ पर टेन इस्ट पावर वन, ये टेन इस्ट पावर जीरो से टेन इस्ट पावर वन, ये अप्रोक्सीमेट किसके लिए साइज होता है? ह्यूमन का जो साइज होता है वो इसके बीच में लाई करता है। ओके, तो यहाँ पर ये बिल्डिंग और ह्यूमन के साइज के ऑर्डर की वेवलेंथ मतलब रेडियो वेव के लिए। सेम ऐसे यहाँ पर ये जो साइज होता है ten power minus one के आसपास, ये आपके पास किसका होता है? बटरफ्लाई का होता है। तो बटरफ्लाई के साइज के ऑर्डर के वेवलेंथ साइज है वो, वो साइज है, ये वेवलेंथ है। उसके वेवलेंथ, उसके लिए वे, उसके साइज के वेवलेंथ जो आपके पास होती है उसको हम किसमें रखते हैं? माइक्रोवेव में। ऐसे ही ने, नेक्स्ट ये आपके पास आता है approximate ten power minus five metre, ये निडल साइज जो आपके पास होता है, निडल पॉइंट साइज, वो आपके पास इस ऑर्डर का होता है, वो किसके लिए? इंफ्रारेड के लिए और माइक्रोवेव के बीच में। सेम ऐसे यहाँ पर आप आगे चलोगे ten power minus seven metre, ये जो साइज जो होता है अप्रोक्सीमेटली प्रोटोजोआ का साइज होता है, उसका साइज होता है अप्रोक्सीमेट इतना होता है। तो उसके साइज के वेवलेंथ की जो आपके पास वेव होती है वो हम उसको हम किसमें रखते हैं? विजिबल रीजन में रखते हैं। नेक्स्ट आप चलोगे, ये जो साइज जो होता है approximate ten power minus eight से ten power minus nine metre, ये आपके पास किसके लिए होता है? ये आपके पास होता है मोलिक्यूल का साइज। तो मोलिक्यूल के साइज को आप किसके लिए, मोलिक्यूल के साइज की जो वेवलेंथ होती है वो किसके लिए आप नाम देकर के चलोगे? अल्ट्रावायलेट के लिए। सेम ऐसे ही ten power minus ten metre का जो साइज होता है वो किसके लिए होता है आपके पास? एटम के लिए होता है।
तो ये जो साइज है approximate ten power minus ten metre, ये किसके लिए है? एटम के लिए है। तो एटम का साइज की जो वेवलेंथ होती है वो किसके लिए? एक्सरेज के लिए। सेम ऐसे ये वाला ten is power minus fourteen, जो ten is power minus fifteen metre का जो साइज होता है किसका होता है? न्यूक्लियस का साइज होता है। तो ये न्यूक्लियस के साइज के, अप्रोक्सीमेट न्यूक्लियस के साइज के वेवलेंथ की जो आपके पास होती है वेव, वो कौन सी होती है? गामा रे। तो आप इस टाइप से इनको थोड़ा टाइम के लिए अपने माइंड में रखोगे, फिर भूल जाओगे। थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेट साइज ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन फिलहाल टाइम स्टार्टिंग में याद रखने के लिए आपको कोई दूसरा पैरामीटर यूज करना पड़ेगा। तो मैंने बताया है यहाँ पर, जैसे आप नीचे से स्टार्ट कर सकते हो, ये आपके पास साइज हो जाएगा अप्रोक्सीमेट न्यूक्लियस के ऑर्डर का। Ten is power minus fifteen metre किसका साइज होता है? न्यूक्लियस का। न्यूक्लियस से क्या बनता है? एटम। ये आपके पास किसके ऑर्डर की? एटम के ऑर्डर की। एटम से मिलके क्या बनता है? मॉलिक्यूल। तो ये आपके पास किसके लिए? Molecule. Next protozoa, next needle size, needle point size, next आपके पास बटरफ्लाई साइज, नेक्स्ट आपके पास आ जाता है ह्यूमन बीइंग, उससे नेक्स्ट बिल्डिंग्स। तो इस टाइप से सबसे पहले आप इसमें याद रखोगे, यहाँ से न्यूक्लियस, न्यूक्लियस से मिलके बनता है एटम, एटम से molecule, protozoa, needle point size, butterfly, human, building. तो पहले आप इसको याद रखोगे, फिर आप ये gamma rays, X rays, ultraviolet, infrared, microwave, radio है। फिर आप ये स्केल ड्रा करोगे, नीचे से ड्रा कर सकते हो, ऊपर से ड्रा कर सकते हो। कहाँ से चलना है? Ten is power minus fourteen metre से, ten is power minus fourteen, minus thirteen, minus twelve, minus eleven, S one up to ten is power three metre. Okay, इसकी जो एग्जैक्ट जो वैल्यू होती है रेडियो की वो होती है ten is power minus one metre से। वेवलेंथ की जो एग्जैक्ट वैल्यू होती है ten is power minus one metre से six into ten is power two metre. तो ये आपके पास अप्रोक्सीमेट कितना है? Six hundred metre. तो सिक्स हंड्रेड जब हम लार्ज स्केल की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे सिक्स हंड्रेड कैसे लिखें? बहुत बड़ा स्केल हो जाएगा। जैसे अगर हम इसको भी लिखते तो बहुत बड़ा स्केल हो जाता, लेकिन अब हम इसको अलग से दिखाएंगे तो इसका स्केल काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो ये आपने जैसे प्लस वन क्लास में पढ़ा होगा ऑर्डर एंड मैग्नीट्यूड, तो जब भी ऐसी बात होती है तो हम उसको नियरली या तो टेन पावर टू के लिखते हैं या टेन पावर थ्री के, इसलिए यहाँ पर इसको नियरली टेन पावर थ्री के दिखाया गया है, क्योंकि ये six hundred nearly equal to thousand metre. Okay, कभी ये मत सोचना कि बुक में तो सर इतना दे रखा है सिक्स हंड्रेड मीटर, आपने इसको दिखा दिया इतना, तो ये आप ऑर्डर एंड मैग्नीट्यूड जो है प्लस वन के अंदर पढ़ चुके हैं, उसके थ्रू हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। थोड़ा बहुत साइज जो है वेवलेंथ का आपको ऊपर नीचे देखने को मिलेगा, क्योंकि वेवलेंथ का जो ऑर्डर जो है काफ़ी बड़ा है। इस ऐसे तो अगर मैं स्केल ड्रा करूंगा तो बोर्ड पे थोड़ी आ पाएगा, वो नहीं आ पाएगा ना, तो इसलिए हमने इसको अप्रोक्सीमेट रेंज में यहाँ पर दिखाया है।
ठीक है, ये बात हो गई इसकी वेवलेंथ की। सेम ऐसे अगर हम इसको फ्रीक्वेंसी के टर्म में बताना चाहें तो फ्रीक्वेंसी के टर्म में कैसे बताएंगे, देखिए यहाँ से अगर आपको वेवलेंथ पता है तो आप फ्रीक्वेंसी बता सकते हो। फ्रीक्वेंसी कैसे बता सकते हो? With the help of formula nu is equal to C by lambda. तो यहाँ से आप इन सब के लिए फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट कर सकते हो। तो जो मैं आपको कह रहा था स्टार्टिंग में कि आप एक टर्म में याद रखोगे, चाहे तो फ्रीक्वेंसी के टर्म में याद रख लेना या आप वेवलेंथ के टर्म में याद रख लेना। एक अगर आपको पता है तो दूसरा आपको अपने आप पता लग जाएगा। ये स्केल माइंड में होना चाहिए, ये माइंड में होना चाहिए और ये माइंड में होना चाहिए। ठीक है, ये वैल्यू आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। अगर ये भूल गए कि किस रेंज में कौन सी वेव है तो एग्जाम में नंबर कट सकता है, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो कुछ इस टाइप से पूछा जाएगा कि आपके पास कोई, ये आपके पास ऐसे दे देगा ten raise to power minus twelve metre के वेवलेंथ के आपके पास कोई वेव है, बताइए उसका हम कहाँ यूज़ करते हैं और उस वेव का नाम क्या है। तो ten raise to power minus twelve metre, तो ज़रा ध्यान से देखिए ten raise to power minus twelve metre किसके लिए है, कौन सी वेव है, एक्स रेज है। और एक्स रेज का यूज़ कहाँ करते हैं ये आपको पता है, और बाकी हम डिटेल में हम नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें हम इन सब का यूज़ भी स्टडी करेंगे। ठीक है, सेम ऐसे ही वो आपको ऐसे भी कह सकता है कि ten raise to power minus six metre की वेवलेंथ बताइए किसके लिए होती है, क्या नाम देंगे हम उसको और कहाँ हम उसका यूज़ करते हैं। तो ten raise power minus six metre ये रहा इंफ्रारेड वेव, यूज़ कहाँ करते हैं ये हम बताएंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। सेम ऐसे ही वो आपसे इसको फ्रीक्वेंसी के टर्म में पूछ सकता है, जैसे वो आपको दे देगा कि आपके पास कोई ten raise to power twenty hertz frequency की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, बताइए उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का नाम क्या है और कहाँ हम इसको यूज करते हैं। तो ये हमें अब फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करनी पड़ेगी पहले, तो फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करते हैं। देखिए तो फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए simple formula nu is equal to C by lambda, where c is speed of light, that is equal to three into ten raised power eight meter per second. Okay, तो यहाँ से शुरू कर देते हैं। इसके लिए अगर हम देखते हैं इस वेवलेंथ के लिए फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करते हैं रेडियो वेव के लिए, तो ten raised power three divide कर दो, कितना आ जाएगा three into ten raised power five hertz. Three into ten raised power five hertz का मतलब क्या है, एक सेकंड के अंदर three into ten power five time वो ऑसिलेट कर रही है रेडियो वेव। कहाँ तक, ten raised power minus one metre तक। तो कहाँ तक हो जाएगी इसकी फ्रीक्वेंसी की range, three into ten raised power eight divided by ten raised power minus one, मतलब three into ten raised power nine hertz. ऐसे आप सबके लिए निकाल सकते हो, माइक्रोवेव की रेंज निकाल सकते हो, ten three into ten power nine hertz से लेकर के कहाँ तक हो जाएगी, three into ten power eight divided by ten power minus three, तो ये कितना हो जाएगा, three into ten power eleven hertz. Idea हो गया होगा। फ्रीक्वेंसी के टर्म में मैं इसको दिखा सकता हूँ या नहीं, फ्रीक्वेंसी के टर्म में दिखा दूँ। फ्रीक्वेंसी के टर्म में रेडियो वेव कहाँ से शुरू होगी, three into ten power five Three into ten power five hertz, ये फ्रीक्वेंसी के टर्म में अब मैं लिख रहा हूँ हार्ट्ज में, और कहाँ तक, three into ten power nine hertz तक। तो थ्री को हटा देता हूँ क्योंकि आगे जा करके कम ज़्यादा हो सकता है। तो ten raise to power five hertz, ten raise to power six hertz, ten raise power seven hertz, ten raise power eight hertz, ten raise power nine hertz. तो इस हार्ट्ज की जो फ्रीक्वेंसी होगी वो किसके लिए, रेडियो वेव के लिए। फिर आपके पास आ जाएगा ten raise power ten, ten raise power eleven, ten raise power twelve, ten raise power thirteen, ten raise power fourteen, fifteen, sixteen. या आप अपनी तरफ से खुद जब आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप खुद भी इनको कर सकते हैं। Ten raise power twenty, twenty one, twenty two, S one up to, ये आपने फाइंड आउट करके देखना है किस रीजन में कौन सा आपके पास आएगा। जैसे माइक्रोवेव का कहाँ तक है, three into ten raise power nine से लेकर के ten raise power eleven hertz तक, ये रहा। सेम ऐसे इंफ्रारेड के लिए निकाल सकते हो, इंफ्रारेड का कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, ten raise power eleven hertz से लेकर के इसके लिए फाइंड आउट करोगे तो three into ten raise to power eight divided by ten raise to power minus seven, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास three into ten raise to power fifteen hertz. Okay, तो जो मैं आपको बता रहा था फ्रीक्वेंसी की जो रेंज लाई करती है approximate ten raise power five hertz से लेकर के ten raise power twenty five hertz तक, मतलब कहने का ट्वेंटी फाइव हार्ट्ज, जैसे फॉर एग्जांपल, अ, जो आपके पास गामा रेज है ट्वेंटी थ्री हार्ट्ज की आपके पास गामा रे है, मतलब कहने का वो एक सेकंड के अंदर ten raise power twenty three time oscillate करती है, कहने का मतलब ये है। तो इस टाइप से आप एक चीज़ याद रखोगे, या तो वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी, या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में या डिक्रीजिंग ऑर्डर में, कैसे भी आप याद रख सकते हो, दूसरी आप अपने आप निकाल सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप इसके लिए बताना चाहो अपने विजिबल स्पेक्ट्रा, विजिबल रीजन के लिए फ्रीक्वेंसी की रेंज क्या होगी, तो ये कहाँ से कहाँ तक लाई करता है वेवलेंथ इसकी 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर, 400 नैनोमीटर वॉयलेट के लिए, 700 नैनोमीटर रेड कलर के लिए। 400 नैनोमीटर मतलब 4 into ten power minus seven metre, जो मैं आपको बता रहा था बुक में अलग अलग टाइप से किसी भी आपको यूनिट में मिल सकता है, नैनोमीटर, माइक्रोमीटर, मिलीमीटर जो भी है, या सिंपल मीटर, ये seven into ten power minus seven metre. तो इसकी फ्रीक्वेंसी की रेंज फाइंड आउट कर सकते हैं ईजिली, बताइए क्या होगी, three into ten power eight, three into ten power eight divided by इसके लिए four into ten power minus seven और इसके लिए seven into ten power minus seven. तो निकाल सकते हो three by four into ten power eight plus seven, ten power fifteen, three by seven into ten power fifteen hertz. Solve कर लेना, जो भी वैल्यू आएगी, ऑर्डर चेंज हो जाएगा, रेड कलर की फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, दिख रहा होगा आपको रेड कलर की फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, यहाँ पर कितना आएगा जीरो पॉइंट फोर समथिंग, ठीक है, और यहाँ पर कितना आएगा जीरो पॉइंट एट समथिंग। तो ये आपके पास इसकी जो रेंज जो है, जो रेड कलर के जो वेवलेंथ ज़्यादा थी, अब रेड कलर के लिए फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा उसकी फ्रीक्वेंसी कम, जिसकी फ्रीक्वेंसी कम उसकी वेवलेंथ ज़्यादा। ओके, तो ये जो ऑर्डरली डिस्ट्रीब्यूशन जो है इन टर्म ऑफ वेवलेंथ या in term of frequency for electromagnetic wave, इसी को ही हम नाम देते हैं Electromagnetic spectrum का।
इनके यूजेज जो है, रेडियो वेव कहाँ यूज़ की जाती है, माइक्रोवेव का क्या पर्पज़ है, इनका इनका यूज जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी जो हम डिस्कस करेंगे, अब हम बात करेंगे कि हम इसको प्रोड्यूस कैसे कर सकते हैं। जैसे अलग-अलग रेंज, अलग-अलग रेंज का जो आपके पास है ये जो electromagnetic wave, radio wave, microwave, इनको हम प्रोड्यूस कैसे कर सकते हैं और डिटेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो जो प्रोडक्शन का जो सिंपल एक जो मेथड आपको बता रखा है वो तो यही है कि ऑसिलेटरी चार्ज पार्टिकल होना चाहिए। ऑसिलेटरी या एक्सेलरेटिंग चार्ज पार्टिकल है तो हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को जनरेट कर सकते हैं। अब ये सारी सारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही तो है, radio wave, microwave, infrared, visible, ultraviolet, x-ray, gamma rays है, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही अलग से नाम दे दिया। तो अगर आपको एग्जाम में एनी how याद नहीं रहता है कि हम इसको कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो आपने क्या लिखना है कि हम इसको with the help of accelerating charge particle या ऑसिलेटरी चार्ज पार्टिकल हम इनको प्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा अगर और डिटेल में जाते हैं, मतलब हम चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट किस मेथड से करेंगे, अलग-अलग ये जो आपके पास अलग-अलग जो वेव है, रेडियो वेव, माइक्रोवेव, इनको प्रोड्यूस करने के लिए अलग-अलग से चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट किया जाता है। एक्सेलरेट किया जाएगा चार्ज पार्टिकल ही, लेकिन थोड़ा सा डिटेल में जा करके स्टडी करोगे तो किस मेथड से एक्सेलरेट किया जाता है। तो अगर आपको वो याद रहता है वो मेथड जो अभी मैं आपको बताऊंगा तो ठीक है, लेकिन एग्जाम में अगर मान लीजिए आप भूल भी जाते हो कि किस मेथड से हम ये या ये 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 कैसे हम इसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो आपने सिंपल लिख देना है with the help of accelerating या ऑसिलेटरी चार्ज पार्टिकल। अब थोड़ा डिटेल में बात करते हैं, रेडियो वेव को हम प्रोड्यूस कैसे करेंगे। प्रोड्यूस करने का मतलब with the help of oscillatory charge particle. तो हम रेडियो वेव के लिए चार्ज पार्टिकल को ऑसिलेट कैसे करेंगे, एक्सेलरेट कैसे करेंगे, तो रेडियो वेव के बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, हार्ट्ज एक्सपेरिमेंट कंप्लीट। तो with the help of oscillatory circuit, oscillatory circuit जिसके अंदर चार्ज पार्टिकल ऑसिलेट करता है कैसे, with the help of inductor और कैपेसिटर, तो उसकी हेल्प से हम चार्ज पार्टिकल को ऑसिलेट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट माइक्रोवेव। माइक्रोवेव के लिए हम चार्ज पार्टिकल कैसे एक्सेलरेट करेंगे, तो माइक्रोवेव के लिए हम यूज करते हैं क्लिस्ट्रॉन वाल्व या मैग्नोन वाल्व। ये क्या होता है, आपके पास एक वैक्यूम और ये आपके पास एक ट्यूब, वैक्यूम ट्यूब होती है जिसके अंदर हम इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करते हैं। With the help of vacuum tubes हम इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करते हैं और उस इलेक्ट्रॉन, वो इलेक्ट्रॉन मतलब चार्ज पार्टिकल, जब वो इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट होता है वैक्यूम ट्यूब में तो वहाँ पर आपको माइक्रोवेव देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंफ्रारेड वेव। इंफ्रारेड वेव जो है वो कैसे हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो उसके अंदर हम क्या करते हैं, जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स जो है, एटम और मॉलिक्यूल जब वाइब्रेट करते हैं, जब आप एटम और मॉलिक्यूल को वाइब्रेट करते हो तो एटम मॉलिक्यूल मतलब उसके अंदर चार्ज पार्टिकल प्रेजेंट है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन, तो वो भी वाइब्रेट करेंगे। वाइब्रेट करने के बाद ऑसिलेट करेंगे, ऑसिलेट करेंगे मतलब वहाँ पर आपको इंफ्रारेड वेव देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट है विजिबल रीजन। तो विजिबल रीजन जो विजिबल लाइट जो है, विजिबल लाइट that ये colour visible light V I V J Y R, ये हमें वेव कब देखने को मिलती है, ये हमें वेव देखने को मिलती है वही है तो वही simple with the help of accelerating charge particle. तो यहाँ पर एक्सेलरेटिंग चार्ज पार्टिकल क्या होता है? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन जो हमारे पास एटम के अंदर जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होता है, जब वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन उस एटम को छोड़ करके चला जाता है, एक्साइट होकर के कहीं और अदर स्टेट में चला जाता है, किसी दूसरे एटम के पास चला जाता है, तो उस टाइम पे आपको ये विजिबल वेव्स देखने को मिलती है, विजिबल लाइट देखने को मिलती है। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई भी एटम है, तो ये हो गया उसका न्यूक्लियस, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये इसका फर्स्ट सेल, इसमें दो एटम, नेक्स्ट में जैसे एट होते हैं तो एट की जगह मान लीजिए इसमें एक ही है, एक इलेक्ट्रॉन है इसमें, ठीक है। मान लीजिए लिथियम मतलब जो भी है इलेक्ट्रॉन इसमें एक ही है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ से वैलेंस इलेक्ट्रॉन का नाम देंगे, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसको छोड़ करके चला गया, वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसको छोड़ करके चला गया, मतलब वाइब्रेट कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है। कौन कर रहा है? इलेक्ट्रॉन कर रहा है। इलेक्ट्रॉन मतलब चार्ज पार्टिकल। तो वहाँ पर आपको विजिबल लाइट देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट आइए अल्ट्रावायलेट। अल्ट्रावायलेट क्या है? ये आपको देखने को मिलती है due to excitation of atom and molecule. जब एटम और मॉलिक्यूल जब एक्साइट करते हैं, वो भी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते हैं, ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में या एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में, उस टाइप में आपको अल्ट्रावायलेट वेव जो है देखने को मिलती है। या ये आप किसी भी हॉट फिलामेंट में भी आपको देखने को मिलता है, जैसे इसका जो मेन सोर्स जो है सन जो है, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेज आ रही है, तो ऐसे आपके पास कोई लैंप है, जो हीटिंग लैंप जो जल रहा है, उसकी वजह से भी आपको अल्ट्रावायलेट रेज जो है आप उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है एक्सरे। एक्सरे जो प्रोड्यूस की जाती है वो प्रोड्यूस की जाती है with the help of electron. और इलेक्ट्रॉन कौन सा? इनर सेल का इलेक्ट्रॉन। जैसे यहाँ पर ये कोई भी आपके पास जो एटम था वो उसका, ये इसका इनर सेल है, ये इसका आउटर सेल है। तो जब आउटर सेल से वैलेंस सेल से जब इलेक्ट्रॉन मूव करके कहीं और जाता है, किसी एक्साइटेड स्टेट में जाता है, किसी दूसरे एटम के पास जाता है, उस टाइम पे आपको visible waves, visible light produce होती है। लेकिन जब अंदर वाले सेल में से, ये इनर सेल, अंदर वाले सेल में से कोई इलेक्ट्रॉन वाइब्रेट करना शुरू करता है, जंप करना शुरू करता है या बाहर वाले के पास जाता है, उस टाइम पे जो वेव प्रोड्यूस होती है वो कौन सी वेव प्रोड्यूस होती है? एक्स रेज प्रोड्यूस होती है due to inner cell electrons. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास आता है गामा रे। गामा रे जो प्रोड्यूस होती है उसका ओरिजिन होता है न्यूक्लियर ओरिजिन, न्यूक्लियस। जो आपने न्यूक्लियर फ्यूजन फ्यूजन अगर आपको थोड़ा आइडिया आइडिया हो टेंथ क्लास का, तो जब ये न्यूक्लियर फ्यूजन फ्यूजन प्रोसेस होती है तो उस टाइम पे गामा रेज प्रोड्यूस होती है। ओके, तो ये तो हो गया इनका प्रोडक्शन मेथड, कैसे आप चार्ज पार्टिकल को ऑसिलेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे इनको हम डिटेक्ट कैसे करेंगे। डिटेक्ट भी तो करना है, डिटेक्ट कैसे करेंगे? तो डिटेक्शन के लिए हम कैसे करते हैं इसका यूज। सबसे पहले हमारे पास आता है रेडियो वेव। रेडियो वेव को जो डिटेक्ट किया जाता है वो हम simply receiver aerial, receiver aerial मतलब जो एंटीना जो है उसकी हेल्प से हम इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। रेडियो वेव का जो हम यूज़ करते हैं कम्युनिकेशन सिस्टम में यूज़ करते हैं, तो जो आप टीवी में जो भी आप चैनल देख रहे हो या आप एफएम सुन रहे हो, रेडियो सुन रहे हो, जो आप फ़ोन का यूज़ कर रहे हो, ये सब ड्यू टू रेडियो वेव ही है। तो रेडियो वेव को आप सिंपली रिसीवर एरियल या एंटीना, जो आपके घर के ऊपर डिश टाइप एंटीना लगा हुआ है, पहले लॉन्ग केबल टाइप एंटीना होता था, आप डिश टाइप यूज करते हो, तो उनकी हेल्प से आप रेडियो वेव को डिटेक्ट कर सकते हो। उसी की वजह से आप टीवी देख पाते हो, उसमें चैनल देख पाते हो। नेक्स्ट आता है आपके पास माइक्रोवेव। माइक्रोवेव को <coughs> डिटेक्ट करने के लिए हम पॉइंट कॉन्टैक्ट डायोड का यूज़ करते हैं। रेडियो वेव को हम कैसे यूज़ कर, डिटेक्ट कर सकते हैं? With the help of antenna. हम इसे देख नहीं सकते, रेडियो वेव को डिटेक्ट कर सकते हैं with the help of antenna. देख सकते हैं हम सिर्फ इसको, विजिबल लाइट को, इसको हमने, जिसको हमने विजिबल लाइट का नाम दिया है। माइक्रोवेव को हम डिटेक्ट करते हैं with the help of point contact diode. Point contact diode जो है, ये आप जो कि सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स जो यूनिट होगी उसमें आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। पॉइंट कॉन्टैक्ट डायोड जो है वो with the help of semiconductor जो है बनाया जाता है, उसकी हेल्प से हम इसको डिटेक्ट करते हैं। नेक्स्ट आपके पास आता है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड जो है उसको हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं? इंफ्रारेड रेज को हम डिटेक्ट कर सकते हैं with the help of photographic film. Photographic film, film जो है कैमरामैन मोस्टली फंक्शंस में, पार्टीज़ में, मैरिज शादी वगैरह में कोई कैमरामैन है तो उससे पूछ लेना कि एक बार फोटोग्राफिक फिल्म जो है वो आपको दिखा देगा। तो वो जो फोटोग्राफिक फिल्म जो है उसके ऊपर आप इसे डिटेक्ट कर सकते हो इंफ्रारेड रेज को। नेक्स्ट आती है आपके पास विजिबल। विजिबल को हम अपने आई से डिटेक्ट कर सकते हैं। जो हमारी आई जो है, ह्यूमन आई के जो ह्यूमन आई जो है वो इस विजिबल लाइट को, विजिबल रेज को डिटेक्ट कर सकते हैं। साथ के साथ इसको आप फोटोग्राफिक फिल्म पे भी डिटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपके पास ultraviolet. Ultraviolet, X rays, gamma rays, ये सारी की सारी हम यूज, अ, डिटेक्ट करते हैं फोटोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर। ठीक है, सिंपल याद रखने के लिए यहाँ से लेकर यहाँ तक infrared, ultraviolet, X rays, gamma rays और आल्सो विजिबल रेज, इन सबको हम फोटोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर, फोटोग्राफिक प्लेट्स के ऊपर हम इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। ओके, विजिबल को हम, विजिबल लाइट को हम अपनी आई से भी डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ये है इनको डिटेक्ट करने का मेथड। तो अब क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो जैसे आपको एक तो बता दिया, वेवलेंथ दे देगा, फ्रीक्वेंसी दे देगा, पूछ लेगा बताइए कौन सी वेव की है, कहाँ पर हम इसका यूज करते हैं, या वो आपसे ये भी पूछ लेगा कि बताइए हम रेडियो वेव को कैसे हम प्रोड्यूस करते हैं, इंफ्रारेड को वैसे कैसे हम प्रोड्यूस करते हैं, या हम कैसे इसको, इनको हम डिटेक्ट कर सकते हैं। तो इस टाइप से इनमें से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। या वो आपको वेवलेंथ दे देगा, फ्रीक्वेंसी पूछ लेगा, या वो आपको कुछ भी नहीं देगा, सिंपल फ्रीक्वेंसी की रेंज पूछ लेगा कि बताइए इंफ्रारेड फ्रीक्वेंसी, इंफ्रारेड जो है वेव जो उसकी फ्रीक्वेंसी की रेंज क्या है, उसकी वेवलेंथ की रेंज क्या है। तो इस टाइप से कुल मिलाकर के एक या दो नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है इस Electromagnetic spectrum में से। एक या दो नंबर का क्वेश्चन जो नेक्स्ट जो वीडियो होगी, इनके जो यूज जो है, कहाँ कहाँ पे हम इसको कैसे कैसे इनको हम यूज़ कर सकते हैं, रेडियो वेव, माइक्रोवेव, एक या दो नंबर का क्वेश्चन उसमें से पूछ लिया जाता है एग्जाम में। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you.